नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का वीडियो उन सभी पौधों के लिए है जिनकी पत्तियाँ पीली पड़ गई है, ग्रोथ नहीं हो रही है, फूल नहीं आ रहे हैं, अगर आ रहे हैं तो बहुत छोटे आ रहे हैं, या फिर पौधे की मिट्टी में किसी भी तरह का फंगस लग गया है या चींटियाँ लग गई है, इन सब के लिए एक ऐसा फर्टिलाइज़र मैं आज बताने वाली जो कि चार चीज़ों से बनकर तैयार होगा और बहुत ही आसानी से हम घर पर ही इनको बना सकते हैं, जो कि घर से के किचन से ही निकलने वाली चीज़ें हैं। दोस्तों ये फर्टिलाइज़र हमारे पौधे पर, किसी भी तो पौधे पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो फ्लावरिंग प्लांट हो या फिर आप किचन गार्डनिंग करते हो तो भी आप किसी भी पौधे पर उसका जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पौधे हैं ना बिल्कुल फलों से और फूलों से लद जाएँगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, अभी बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश में है ना पौधों की नेचुरली ग्रोथ होती है। पौधों के लिए बारिश का पानी बहुत अच्छा होता है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपके पौधों की ग्रोथ रुकी हुई है, फूल नहीं आ रहे हैं, फल नहीं आ रहे हैं, तो इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करके आप अपने पौधों से ढेरों फल फूल ले सकते हैं दोस्तों। तो फर्टिलाइज़र तो इस्तेमाल करेंगे, उससे पहले बारिश के दिनों में कुछ ज़रूरी बातें हम जान लेते हैं। सबसे पहले अगर बारिश में आपके गमले में पानी भर गया है तो ड्रेनेज होल ज़रूर चेक कर ले। अगर पानी इस तरह से भरा रहेगा आपके पौधे की मिट्टी में तो प्लांट है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, उसमें प्लांट की जड़ों में फंगस लग जाएगा, क्योंकि लगातार पानी जब भरा रहता है तो हमारे पौधे की जड़ें वो गलनी शुरू हो जाती है, फंगस लग जाता है, जिससे हमारा पौधा है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है, मर जाता है दोस्तों। तो इस बात का आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि जब बारिश में आप किस तरह से गमले भर जाए तो ड्रेनेज होल चेक करें, जिससे पानी है ना जितना भी एक्स्ट्रा पानी वो ड्रेन होता रहे। अगर वो ड्रेन नहीं हो रहा तो जो ड्रेनेज होल है उसको अच्छे से चेक कर ले, उसको अच्छे से खोलें और इस तरह से तिरछा करके अपने गमले में एक्स्ट्रा पानी जो भी भरा हो वो बिल्कुल निकाल दे दोस्तों। अगर ये काम हम करेंगे, किसी भी तरह के आपके पौधे में खरपतवार उग गई है, घास फूस उग जाती है, इन दिनों में घास फूस बहुत ज़्यादा उग जाती है प्लांट में, जो कि हमारे पौधों की मिट्टी में जितने भी पोषक तत्व हो वो खरपतवार ले लेते हैं, जिससे हमारे पौधों की जो ग्रोथ है ना वो उग जाती है दोस्तों। तो ये काम आपको बहुत ही ज़रूरी करने हैं, ड्रेनेज होल ज़रूर चेक करना है, जिससे एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी आपके पौधे में ना रहे। और जितना भी पानी एक्स्ट्रा पानी है उसको आप या तो ड्रेनेज होल के जरिए निकाल दें या फिर इस तरह से गमला है वो तिरछा करके जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो बिल्कुल निकाल दें। दूसरा काम ये करना है दोस्तों कि इस टाइम पर प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। जो भी आपके पौधे की सेप बिगड़ी हुई है या प्लांट की प्रूनिंग करनी है, क्योंकि जब हम प्लांट की प्रूनिंग करते हैं तो हमारे प्लांट है ना अच्छे से सेप में आते हैं और उसमें फूल है ना वो ज़्यादा मात्रा में आते हैं। जब तक वो हम प्रूनिंग नहीं करेंगे उसमें फूलों की मात्रा कम ही रह, रहती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका पौधा है फूलों से भरा रहे तो प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। प्रूनिंग का सबसे बढ़िया जो समय है वो बारिश का मौसम चल रहा है कि इस टाइम पर प्लांट की जो ग्रोथ है ना वो बहुत ही अच्छे से होती है। प्रूनिंग करने से नई नई जो है ना शाखाएं निकल कर आती है और उन्हीं शाखाओं पर फूल खिलते हैं दोस्तों। तो प्रूनिंग बहुत ही बढ़िया है। आप अपने प्लांट के जितने भी डेड फूल बने हुए हैं उनको निकाल दे, उसके बाद प्रूनिंग कर दे दोस्तों। अब बात हम करते हैं फर्टिलाइज़र की, क्योंकि इन दिनों में है ना बारिश की वजह से जब पानी निकलता है तो हमारे प्लांटों में ना फर्टिलाइजर पोषक तत्वों की कमी हो जाती है।
हमारे पौधे में फंगस लग जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं निमोली ले रही हूँ। निमोली में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। इसकी जगह आप नीम के पत्ते भी ले सकते हैं, फ्रेश नीम के पत्ते। मेरे पास इस टाइम निमोली थी कि जो कि बहुत ही बढ़िया काम करती है। निमोली जो हमारी जो नीम खली बनती है उसमें भी इस्तेमाल होती है और बहुत ही किसी भी तरह का फंगस हमारे पौधे में नहीं लगने देती। दूसरे मैं प्याज के छिलके ले रही हूँ, सूखे हुए प्याज के छिलके। अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं तो प्याज के छिलके बहुत ही बढ़िया काम करते हैं दोस्तों। ये जो फर्टिलाइज़र बनकर तैयार होगा, बेस्ट फर्टिलाइज़र बनकर तैयार होगा। बारिश के दिनों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैं लहसुन के छिलके ले रही हूँ दोस्तों, ये भी बहुत ही बढ़िया काम करता है, किसी भी तरह का फंगस हमारे पौधे में नहीं लगेगा। नेक्स्ट जो चीज़ है वो चाय पत्ती है, फ्रेश चाय की पत्ती मैं ले रही हूँ दोस्तों। चाय की पत्ती नेचुरल फर्टिलाइज़र है, इसमें जो है ना नाइट्रोजन की मात्रा बहुत अधिक होती है, जिससे हमारे पौधे की जड़ें भी स्वस्थ रहेगी, हमारा पौधा वो हेल्दी रहेगा, हरा भरा रहेगा। तो दो ग्लास पानी डालकर इन सभी चीज़ों को हम उबाल लेंगे, अच्छे से उबालना है ताकि इन सभी चीज़ों का जो कस है, जो जितने भी पोषक तत्व इसमें हैं वो सभी इस पानी में आ जाए। तो अच्छे से उबाल लेना है दोस्तों। उसके बाद हम इसको ठंडा करने के बाद ही हम अपने पौधे पर इसका इस्तेमाल करेंगे। तो इसको एक उबाल अच्छे से उबाल आ जाए ताकि जितने आप देख सकते हैं इसका जो पानी का कलर है वो बिल्कुल चेंज हो गया। जितने भी इस चीज़ के पोषक तत्व थे, चाहे वो बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा, तो चाहे उसमें पोषक जैसे पोटेशियम की कमी हो जाती है, नाइट्रोजन की कमी हो जाती है हमारे पौधे में, और भी बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर है, जिसमें इसमें बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज होती है जो कि हमारे पौधों पर फंगस नहीं लगने देगी दोस्तों। तो इन सभी चीज़ों को ठंडा करने के बाद हम छान लेंगे और जो ये फर्टिलाइज़र हमारा तैयार हुआ है उसे चार गुना नॉर्मल पानी में डाइल्यूट करके ही हम अपने पौधे में इस्तेमाल करेंगे। तो इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अगर आप इन दिनों अपने पौधे में करते हैं तो आपके पौधे में फंगस तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा दोस्तों। साथ ही आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो कई गुना बढ़ जाएगी। अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं, फल नहीं लग रहे हैं, तो वो भी लगने शुरू हो जाएंगे। आपका जो पौधा है फूल और फलों से भर जाएगा दोस्तों। तो इसको इस्तेमाल करने से पहले आपको एक चीज़ का बहुत ही ज़रूर ध्यान रखना है कि आपकी मिट्टी वो ड्राई होनी चाहिए, हल्की ड्राई तो होनी ही चाहिए। अगर आपकी मिट्टी में नमी बनी रहेगी तो ये जो फर्टिलाइज़र है वो अच्छे से काम नहीं करेगा दोस्तों। तो अगर आप इस फर्टिलाइज़र का जब भी इस्तेमाल करें तो एक या दो दिन पानी आप अपने प्लांट में बिल्कुल भी ना दें। अगर बारिश हुई है तो भी आप उसका रुक के इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें जब मिट्टी थोड़ी ड्राई हो जाए। आप देख सकते हैं मेरे गमले की मिट्टी बिल्कुल ड्राई है और अब मैं अपने प्लांट में इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने वाली दोस्तों, जो कि बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा। किसी भी तरह का फंगस, कीड़ा, चींटियाँ, मकोड़ा या इस पर बिल्कुल आसपास भी नहीं फटकेगा और हमारे पौधे की जो ग्रोथ है वो कई गुना बढ़ जाएगी। बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर ये खाद है और आपके प्लांट में अगर फूल नहीं आ रहे तो आपका जो पौधा है बिल्कुल फूलों से भर जाएगा। तो इसका इस्तेमाल आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। अगर निमोली आप के आसपास नहीं है तो नीम के, फ्रेश नीम के पत्ते ले सकते हैं दोस्तों। अगर फ्रेश नीम के पत्ते भी नहीं है तो आप इसकी जगह दोस्तों नीम खली भी ले सकते हैं। इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपके पौधे में इस तरह ढेरों कलियां बननी शुरू हो जाएगी और जो कलियां इस टाइम पर गिरने की जो समस्या होती है वो भी ख़त्म हो जाएगी और आपका जो फूल का जो साइज़ है वो छोटा अगर आ रहा है तो बहुत ही बड़े साइज़ के फूल जो दोस्तों वो खिलने शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह का इस चीज़ों का अगर इन टिप्स का फॉलो करने के साथ साथ आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करेंगे तो आपका पूरा गार्डन हरा भरा रहेगा, फलों फूलों से भरा रहेगा दोस्तों। तो कैसी लगी मेरी जानकारी, पसंद आए लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।